नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल P4 पोर्टफोलियो में आज हम आइडियल पोर्टफोलियो के सीरिस को वीडियो बनाने वाले हैं 35 से 50 लाक के कैपिरिल अगर आपके पास होता है तो कौन से सेक्टर पर फोकस रखना चाहिए कितना ऐलोकेशन करना चाहिए कितने स्टॉक्स होने चाहिए इन सभी जीज़ों के बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगलर अपडेट्स पाने के लिए नॉटिफिकेशन बल को प्रेस कीजिए साथ ही साथ टेलिग्राम चलने को भी जॉइन के जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है जैसा कि आपको पता ही होगा जैसे जैसे कैपिटल बढ़ता जाता है इनसान में समझ आती है experience आता है मार्केट के उतार चड़ाव को समझ पाता है मार्केट कैसे हमें manipulate कर जाती है वो समझ जाता है तो इसकी risk capacity भी बढ़ जाती है high risk high gain stocks में वो थोड़ा सा investment कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने portfolio में quality small caps को भी वो add कर सकते हैं कि आगे जाकर हमें mid cap या फिर large cap देखने को मिल सकती है जो कि हमें multi back returns बना कर दे सकती है sectors की बात करें तो यहाँ पर FMCG, IT, consumption, BFSI, chemical, pharma, infra, auto, metal पर उन्हें focus रखना चाहिए हाला कि जैसे capital बढ़ता जाता है वो risk भी ले सकते हैं power और real estate में भी अगर investment करते हैं तो भी कोई बुराई नहीं है लेकिन अगर आप power और real estate को छोड़ भी देंगे तो यहाँ पर कोई problem हो जाएगी यहाँ पर आप कोई बड़ी opportunity miss कर जाएंगे ऐसा मुझे नहीं लगता है क्योंकि power sector और real estate sector काफी ज्यादा risky होता है लेकिन फिर भी power sector में अगर आप investment कर रहे हैं तो एक बात में आपको बताना चाहता हूँ कि renewable में ही investment कीजेगा जो पहले जो पहले conventional type के थे वहाँ पर investment करने से बचे गया जैसे green energy अभी revolution करने वाली है आगे जाकर green energy हमें देखने को मिल सकती है तो ऐसे stocks में investment कीजेगा उतना ही मेरा कहना होगा sectors के कुछ best stocks के बारे में बात करें तो FMCG sector से HUL, Nestle, Britannia, Darber, ITC, Colgate जैसे कुछ अच्छी companies दिखाए जेती है अलाकि ITC एक pure FMCG company नहीं है तो वहाँ पर आप avoid भी कर सकते हैं IT sector से TCS, Infosys, HCL Tech, Vipro जैसे कुछ अच्छी companies है अगर बात करें यहाँ पर consumption sector के बारे में तो Bata, Relaxo, Titan, Voltas, Paint sector भी काफी अच्छा है लेकिन Paint sector Real Estate से काफी ज़्यदा जुड़ा हुआ है तो वहाँ पर संभल कर invest करना चाहिए BFSI sector के बारे में बात करें तो HDFC पूरा ग्रूप ही अच्छा है चार कंपनिस रिटरे सबकी सब क्वालिटी स्टॉक है कोटक महिदरा बैंक काफी अच्छा है साथीजाज बज़ाज डू यानि की बज़ाज फिंजावा बज़ाज फैननस मुतुद फैननस भी एक क्वालिटी स्टॉक है अगर बात करें यहाँ पर केमिकल सेक्टर के बारे में तो पिडिलाइट इंड़स्ट्री, आर्थी इंड़स्ट्री, SRF, अतुल, दीपक नाइट्रेड, विनाति ओर्गेनिक्स, फाइन ओर्गेनिक्स, नविन फोरिन यह भी काफी अच्छे स्टॉक्स हैं अगर बात करें फार्मा स्टॉक्टर के बारे में तो फाइजर, आबाट, बायोकॉन, कैडिला, एल्थकेर, सिपला जैसे अच्छी कंपनीज हमें दिखाई देती हैं अगर हमारी कंट्री को ग्रो करना है तो इंफ्रस्ट्रक्चर में बहुत ज्यादा ग्रोथ हमें दिखाई दे सकती है लार्सन और टुबरो को हमें मेस नहीं करनी चाहिए अगर हमें इंफ्रस्ट्रक्चर में ग्रो होना है तो LNTP जरूर ग्रो होगा सिमेंट से अल्ट्राटेक सिमेंट काफी अच्छा है और साथ ही साथ अगर बात करें अच्छी काम करने काम करती है लेकिन कभी न कभी और हमें रिवाइवल देखने को मिलेगा तो यहाँ पर जो अच्छे ष्टॉक्स हैлушा है तो यह लिए अच्छी बहला Dwight सुजुकी बजाद Auto Hero Motor Corp जैसी अच्छी companies पर हम focus रख सकते हैं लेकिन छोटे portfolio वाले जिनका capital कम है वो इसे avoid भी कर सकते हैं Metal sector के बार में बात करें तो Tata Steel, Hinda को Grassim काफी अच्छे हैं आदा कि Vedanta भी काफी अच्छा है लेकिन वो deal list होने वाला है तो वहाँ पर investment नहीं करना चाहिए अगर बात करें commodity sector यानि कि ये जो metal sector है वहाँ पर हमें एक range ही दिखाई देती है overall growth दिखाई नहीं देती है एक ही range में सालों से stocks trade कर रहे हैं उपर जाते हैं वापस नीचे आ जाते हैं इसलिए ये stock अगर आपको नीचे के price पर मिलता है तो ही इसमें investment करना चाहिए जब ये उपर जाता है वहाँ पर देच दिए profit booking कर लीजे ये हमेशा लेने वाला stock नहीं है इसमें buying करके आँख बंद करके सो जाना है ऐसा stock नहीं है कितने stocks होने चाहिए मेरे portfolio में ये सबसे बड़ा सवाल होता है तो जिनका portfolio 35 लाग से 50 लाग के आस पास था है वो 30 से 35 stocks पर focus बना रख सकते हैं उन्हें analyze करना भी काफी easy हो जाएगा track करना easy हो जाएगा manage करना easy हो जाएगा किसी के quarter के results आ रहे हैं कुछ commentary आ रहे हैं तो उसे भी आप अच्छी तरह से ध्यान दे पाएंगे साथ ही साथ इन 30 stocks में ही आप अच्छी तरह से diversification भी कर पाएंगे और आपका over diversification भी होने से बच जाएगा और averaging करना भी easy हो जाएगा जब market में हमें किरावट देखने को मिलेगी allocation के बारे में बात करें तो allocation कभी भी per sector 20% से ज्यादा नहीं होना चाहिए कितना भी favorite sector क्यों ना हो अगर बात करें per stock के बारे में तो कभी भी 20% से ज्यादा का allocate करने से हमें बचना चाहिए काफी लोग मुझे बता दे हैं कि Reliance एक ऐसा stock है जो की well diversified company है वहाँ पर अलग-अलग sectors देखने को मिलते है तो क्यों ना पूरा का पूरा पैसा वहाँ पर ही लगा दिया जाए ऐसा करने से हमें बचना चाहिए suppose की Reliance की जीओ तो अच्छी जल रही है लेकिन Reliance रीटेल में हमें कोई problem देखने को मिलते है तो उसके कारण भी हमें Reliance के share में गिरावट देखने को मिल सकते है इसलिए कभी भी एक ही stock में पूरा investment करने से बचना चाहिए और साथ ही साथ cash in and होना बहुत ही जरूरी है मैं minimum 30% recommend करता हूँ अलग कि थोड़ा उपर नीचे हो सकता है 25% 35% हो सकता है लेकिन cash होना बहुत ही जरूरी है लेकिन जब भी market में ग्रावट आती है तो हमें cash ही सबसे तदा काम आने वाला है मैंने आपके लिए एक model portfolio बनाया है जो कि ये 50 लाग का portfolio लेकिन portfolio के बार में बात करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ एक example है यहाँ पर आप अपने हिसाब से stocks change कर सकते हैं allocation भी change कर सकते हैं मेरी दर्फ से ये सिर्फ एक example लिखी कैसा आप portfolio build up कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर मैंने buying price नहीं लिखे लेकिन काफी लोग मुझे बता रहे है buying price भी लिखनी चाहिए कौन से price पर stocks में हमें addition करनी चाहिए जब भी कोई अच्छा stock आएगा अपने buying price में मैं जरूर आपको वीडियो के माध्यम से बताता रहूंगा तो FMCG सेक्टर से H.U.L. और Nestle को चुना है 1.5 lakh का each investment किया है और IT सेक्टर से TCS और Infosys को चुना है 1.5 lakh each का investment किया है अगर बात करें यहाँ पर Pharma सेक्टर के बारे में तो Abbott और Pfizer को चुना है 1.5 lakh का investment किया है अगर बात करें Chemical सेक्टर के बारे में तो Pedilite और Atul को चुना है 1.5 lakh each का यहाँ पर investment किया है Reliance एक well-diversified company है 2 lakh का investment किया है Gas sector से IGL और Adani Gas को चुना है 1 lakh each का मैंने investment किया है Adani Gas एक volatile stock है काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होता रहता है लेकिन इसका future काफ़ी अच्छा हो सकता है private company है अगर आपको नीचे के price में मिलता है तो यहाँ पर आप quantity add करने के बारे में सोच सकते है और मैंने info age को भी चुना है यानि कि nokri.com को 1 lakh each का यहाँ पर investment किया है अगर बात करें यहाँ पर infrastructure के बारे में तो मैंने L&D को चुना है अल्टराटेक को चुना है और सुप्रीम को चुना है 1 lakh each का investment किया है और metal sector से Tata Steel को चुना है 1 lakh का यहाँ पर investment किया है अगर बात करें यहाँ पर सबसे important BFSI sector के बारे में तो HDFC bank, Kotec bank, Bajaj Finzo, Bajaj Finance, Muthud Finance 1 lakh each का मैंने यहाँ पर investment किया है और सबसे important cash in hand होना बहुत ही ज़रूरी है 15 lakh का cash in hand मैंने यहाँ पर रखा है अब अपने हिसाब से cash उपर नीचे कर सकते है लेकिन कभी भी market में गिराबाट हो सकती है ऐसा कभी भी नहीं सोचना चाहिए आँखो पर पट्टी बांद कर तो हमें तेजी का दिखावा नहीं करना चाहिए बस अभी bullishness ही बन गई है कभी भी कुछ भी हो सकता है यह market है हमें उसके लिए तयार रहना चाहिए जो stocks पहले से ले लिए हैं उनमें averaging करने के लिए quantity add करने के लिए 15 लाग का मैंने यहाँ पर cash in and recommend किया है आपके हिसाब से आप यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर नीचे भी कर सकते है जैसा कि माने का जैसे जैसे experience portfolio होता है capital बढ़ती जाती है risk capacity भी बढ़ती जाती है तो यहाँ पर थोड़ा सा investment hero या zero वाले stocks में भी किये जा सकते है जैसे कि penny stocks हो गए, operator based stock हो गए या news based stocks हो गए लेकिन इसमें भी एक strategy लगानी चाहिए कभी भी 5% से ज़्यादा का capital इसमें allocate करने से हमें बचना चाहिए अलग-अलग penny stocks आप investment के लिए ले सकते हैं एक ही penny stocks में पूरा investment नहीं करना चाहिए अलग-अलग stocks लीजे और वो भी तो ही लीजे अगर आपको नीचे के price पर मिल रहे हैं, काफी ज़्यादा उपर वो निकल चुके तो वहाँ पर हमें correction कभी भी देखने को मिल सकता है और साथ ही जाथ entry तो हम ले लेते हैं exit के बारे में भी हमें पता होना चाहिए उसके बाद ये मन सोचे कि कितना और भी जादा उपर ये जा सकता है जैसे कि मैंने पहले भी बता है कि यहाँ पर quality small caps को भी add किया जा सकता है जैसे जैसे portfolio बढ़ता जाता है capital बढ़ती जाती है तो थोड़ा सा risk कम small caps में भी ले सकते हैं लेकिन जिनका portfolio चोटा है जो काफी जदा कम capital में invest कर रहे हैं वो small caps को avoid कर सकते हैं और blue chip stocks पर focus रख सकते हैं लेकिन जिनका capital अच्छा है वो small cap के भी focus कर सकते हैं क्योंकि वो आगे जाकर हमें large cap या mid cap बनते हुए नजर आ सकते हैं जो कि हमें multi bagger returns बना कर दे सकते हैं लेकिन ये तो सिर्फ सिक्के का एक value है दूसरे value पर हमें ध्यान देना चाहिए कि normally generally सारे कि सारे small caps small cap भी रह जाते हैं या फिर stock में pump and dump हो जाता है बहुत ज़्यादा उबर लेकर जाते हैं अगर आपके पास 50 lakh से ज्यादा का capital है तो आपको एक professional manager के पास जाना जी है जो आपको portfolio build up करके देगा जिससे हम अच्छे से risk manage भी कर पाए तो अगर आपको ये ideal portfolio की series पसंद आती है तो like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए subscribe कीजिए, मुझे motivate कीजिए thank you, stay happy, happy investing